नमस्कार बच्चों, मैं कमलेश चंद मिश्र आप लोगों का हिंदी की ऑनलाइन कक्षा में स्वागत करते हैं। आज आप लोगों को कक्षा बारह हिंदी के आरोह के काव्य खंड से फिराक गोरख गोरखपुरी द्वारा रचित रुबाइयाँ पाठ पढ़ाने जा रहे हैं। इस रुबाई में फिराक गोरखपुरी जी एक बच्चे के और माँ के बीच वात्सल्य प्रेम को दर्शाने की कोशिश किए हैं। भाषा सहज और प्रसंग भी सूरदास के वात्सल्य वर्णन की सादगी की याद दिलाती है। मुझे चाँद चाहिए मैया, मैं तो लूँगा चंद्र खिलौना जैसे बिंब आज भी उन बच्चों के लिए एक मन लुभावन खिलौना है जो वातानुकूलित कमरों में बंद नहीं रहते, छत पर चटाई बिछाकर सोते हैं तथा चंदा मामा के नदिया किनारे उतरने और कल्पित दूध भात खाने की कल्पना से निहाल हो जाते हैं। मामा भी तो एक साक्षात खिलौना ही है बच्चों का, खासकर उन बच्चों का जिनके जीवन में महंगे खिलौने भले न हों, पर जो चंद्राभ किरणें, चंद्रमा की किरणें हैं, उनका मर्म समझते हैं। एक कठिन दौर यह भी है। फिराक गोरखपुरी लिखते हैं, घर लौट कर बहुत रोए माँ बाप अकेले में, मिट्टी के खिलौने भी सस्ते न थे मेले में। लोका देना, घुटनियों में लेकर कपड़े पहनाना, गेसुओं में कंघी करना, रूपवती मुखड़े गर्म दस्तक, जिदयाया बालक रस की पुतली, ये सब कुछ विलक्षण प्रयोग फिराक गोरखपुरी जी इस रुबाई में किए हैं। आइए देखते हैं फिराक गोरखपुरी का यह रुबाई। आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी, चांद का टुकड़ा बच्चे को कहा गया है। हाथों पे झुलाती है उसे गोद भरी, रह रह के हवा में लौका देती है, गूंज उठती है खिलखिलाते बच्चों की हंसी। इस रुबाई में फिराक गोरखपुरी जी कहते हैं, माँ अपने बच्चे को अपने गोद में लेकर दुलार रही है, आंगन में लेकर अपने प्यारे से बच्चे को, चांद के टुकड़े को अर्थात बच्चे को खड़ी है, हाथ में झुलाती है, कभी उसे गोद में ले लेती है, रह रह के हवा में जो लौका देती है। रह रह शब्द दो बार दोहराने के कारण पुनरोक्ति प्रकाश अलंकार है। बीच बीच में हवा में उछाल देती है, बच्चा किलकारी लेकर हंसने लगता है। लौका देना, उछाल देना।
गूंज उठती है खिलखिलाते बच्चों की हंसी। बच्चा हवा में उछलने के बाद खिलखिला कर हंस देता है। एक साथ पूरे का अर्थ देखते हैं। माँ अपने बच्चे को दुलारती है, आंगन में लेकर खड़ी है, कभी हाथों में झुलाती है, कभी गोद में ले लेती है, रह रह के बीच बीच में उसे हवा में उछाल देती है, बच्चा खिलखिला कर हंसने लगता है। दूसरा रुबाइया देखते हैं। नहला के छल के छल के निर्मल जल से, बच्चे को माँ निर्मल जल से नहलाती है, उलझे हुए गेसुओं में कंघी करके फिर बाल को बनाती है, उलझे हुए गेसुओं को बालों को संवारती है, कंघी से बालों को संवारती है। किन प्यार से, किस प्यार से देखता है बच्चा मुंह को जब घुटनियों में लेकर पिन्हाती है कपड़े। माँ अपने बच्चे को दुलारने के बाद निर्मल स्वच्छ जल से नहलाती है और उसके बालों में कंघी करती है, फिर अपने पैर के दोनों घुटने में दबाकर उसे कपड़े पहना पहना पहनाने लगती है तो बच्चा अपनी माँ को एकटक निहारने लगता है, एकटक देखने लगता है। एक साथ पूरे काट देखते हैं। माँ अपने बच्चे को स्वच्छ निर्मल जल से नहलाकर उसके बालों में कंघी करती है और उसे अपने पैरों के घुटने में दबाकर कपड़े पहनाने लगती है तो बच्चा किस प्यार से अपनी माँ को देखने लगता है। अगला देखिए। दीपावली की शाम घर पुते और सजे, चीनी के खिलौने जगमगाते लावे, वो रूपवते मुखड़े पर एक नर्म दमक बच्चे के घरौदे में जलाती है दिए। दीपावली के शाम छोटे बच्चे अपने घर में घरौदा बनाते हैं, छोटा सा घर का रूप बनाते हैं, उसे घरौदा कहते हैं। माँ अपने छोटे बच्चे के घरौदे में दीपावली के शाम को दीपक जलाने जाती है। उस दीपक का प्रकाश उस के मुख पर पड़ता है तो उसका उसकी सुंदरता, उसका रूप और निखर आता है। दीपावली की शाम, दीपावली की सायंकाल है, घर पुताई हुआ है, रंग रोगन हुआ है और सजाए गए हैं। चीनी के खिलौने जगमगाते लावे, चीनी का खिलौना और धान का लावा चढ़ाने के लिए घर में आया हुआ है। दीपावली के शाम पूजा होती है, उसमें चीनी के खिलौने और लावे चढ़ाए जाते हैं। जो रूपवती मुखड़े पर एक नर्म दमक, वह रूपवती बच्चे की माँ के मुखड़े पर एक रोशनी पड़ती है, बच्चे के घरौदे में जलाती ही दिए। जब छोटे से बच्चे के घर में उस घरौदे में दीपक जलाने लगती है तो उसका प्रकाश उसके रूप को और बढ़ा देता है।
एक साथ पूरे कार्य देखते हैं। दीपावली के शाम घर की रंगाई पुताई दीपावली के अवसर पर होता ही है। दीपावली की शाम है, घर पुते हुए हैं, घर सजाया गया है और शाम की पूजा करने के लिए चीनी के खिलौने और लावे घर में रखे हुए हैं। माँ अपने बच्चे के घरौदे में एक दीपक जलाने जा रही है। दीपक के प्रकाश से उसका मुख और सुंदर दिखाई पड़ने लगता है। आंगन में ठुनक रहा है जिदियाया है, बालक तो हई चांद पे ललचाया है। दर्पण उसे दे के कह रही है माँ, देख आईने में चांद उतर आया है। माँ बच्चे के बीच में एक वात्सल्य प्रेम इस रुबाई में है। छोटा सा बच्चा अपने माँ से जिद जिदिया गया है, गुस्सा गया है और पैर पटक कर ठुनक रहा है, कह रहा है कि माँ मुझे चांद दे दो, मुझे वह खिलौना दे दो जो आसमान में दिखाई पड़ रहा है। माँ दर्पण उसे देकर कह रही है, माँ शीशा उसे देकर, ऐनक उसे देकर कह रही है, देख बेटा इसी में चांद उतर आया है, तो आपका खिलौना इसी ऐनक में चला आया है। इस चौथे रुबाई में फिराक गोरखपुरी जी कहते हैं कि छोटा सा बच्चा घर में जिद किया है कि मुझे आसमान का चांद अर्थात वह खिलौना लाकर दे दो। माँ उसे दर्पण देकर, आईना देकर कहती है कि देखो बेटा इसी में आपका चांद उतर आया है। रक्षाबंधन की सुबह रस की पुतली, रस की पुतली बहन को कहा गया है। रक्षाबंधन की सुबह है, सावन के पूर्णमासी का दिन है। छाई है घटा गगन की हल्की हल्की, आसमान में काली घटा छाई हुई है, बादल घिरे हुए हैं, बिजली की तरह चमक रहे हैं लच्छे। आसमान में जैसे बिजली चमकती है उसी प्रकार से राखी के लच्छे, राखी के धागे चमक रहे हैं, बिजली की तरह चमक रहे हैं। भाई के बांधती है चमकती राखी, बहन अपने भाई को वही बिजली की तरह चमकती हुई, दमकती हुई राखी अपने भाई के बांधती है। राखी भाई बहन का त्यौहार है। इसमें बहन अपने भाई की दीर्घायु की कामना से एक रक्षा सूत्र बांधती है। ऐसी मान्यता है इसके बांधने से भाई की उम्र बढ़ती है। रक्षाबंधन की सुबह रस की पुतली, रस की पुतली बहन, रक्षाबंधन की सुबह है और बहन राखी बांधने के लिए अपने भाई के पास जाती है। आसमान में काली घटा हल्की हल्की छाई है और रक्षाबंधन के धागे, रक्षाबंधन के धागे बिजली की तरह चमक रहे हैं जब भाई के हाथ में बहन राखी बांधती। इस प्रकार से यह रुबाइयाँ समाप्त हुआ। अब अगले ऑडियो में अब गज़ल के साथ फिर मिलेंगे। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।